हे एवरीवन, ADMISSION और CONFESSION के चैप्टर को हम लोग डिस्कस कर चुके हैं सेक्शन 17 से लेकर के सेक्शन 27 तक, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं कि ADMISSION और CONFESSION में मेन क्या डिफरेंसेस हैं। मैंने आपको सबसे पहले ही बताया था कि स्टेटमेंट अगर जीनस होता है, ADMISSION स्पेसी, तो CONFESSION उसका सब स्पेसी होता है। ये कैसे होता है इसको हम देख चुके हैं कि व्हाट अमाउंट ऑफ स्टेटमेंट कब ADMISSION होगा और ADMISSION का कितना अमाउंट CONFESSION होगा, उसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो आइए आज इसके कुछ मेन डिफरेंसेस को हम लोग देखते हैं। तो देखिए, ADMISSION जो है वो जनरली सिविल ट्रांजेक्शन से रिलेटेड होता है और इसमें भी सेक्शन 23 जो है वो स्पेसिफिकली सिविल सूट पे ही अप्लाई होता है। अगर हम CONFESSION की लेकिन बात करें तो ये जनरली क्रिमिनल प्रोसीडिंग से रिलेटेड होता है, जहां पे एक्यूज्ड पर्सन के द्वारा दिया गया स्टेटमेंट जो है वो हम उसके द्वारा किए गए ऑफेंस को प्रूव करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर हम ADMISSION की और यहाँ पे बात करें तो देखिए, ADMISSION वो स्टेटमेंट है, जब हम सेक्शन 17 में ADMISSION का डेफिनेशन पढ़ते हैं तो वहां लिखा गया है कि कोई भी स्टेटमेंट जो ओरल या डॉक्यूमेंट्री हो और वो ऐसे पर्सन के द्वारा बनाया जाए जो आगे के सेक्शंस में मेंशन है, और वो सेक्शंस हैं सेक्शन 18, 19 और 20। तो इन सेक्शंस में जिनको डिफाइन किया गया है, जैसे कि पार्टी है या उनके एजेंट हैं या जो रिप्रेजेंटेटिव कैरेक्टर में है या जिसकी पोजीशन या लायबिलिटी डिफाइन है, ऐसे पर्सन के द्वारा दिया गया स्टेटमेंट ही ADMISSION होता है इन तीन सेक्शंस में जिनको डिफाइन किया गया है। लेकिन CONFESSION वो स्टेटमेंट है जो किसी एक्यूज्ड पर्सन के द्वारा दिया जाता है, और एक्यूज्ड पर्सन कौन होता है? जिसके ऊपर किसी ऑफेंस का चार्ज लगा होता है। फिर देखिए, ADMISSION जो है वो कंक्लूसिव प्रूफ नहीं होता है। अकॉर्डिंग टू सेक्शन 31 ADMISSION कंक्लूसिव प्रूफ नहीं होता है, ये सिर्फ एक पीस ऑफ EVIDENCE है। यहाँ पे ये चीज बहुत मैटर करती है कि वो स्टेटमेंट किन सर्कमस्टेंसेस में बनाए गए हैं, लेकिन हाँ, इसको एज अ एस्टॉपल जरूर ऑपरेट किया जा सकता है। ये सेक्शन 31 में ही दिया गया है। एस्टॉपल जो है वो एक रूल ऑफ EVIDENCE है, और यहाँ पे अगर आपने कोई रिप्रेजेंटेशन बनाया है और सामने वाले पर्सन ने उस रिप्रेजेंटेशन के वजह से अगर अपनी पोजीशन अल्टर की है तो फिर आप अपना अर्लियर जो रिप्रेजेंटेशन है उसको चेंज नहीं कर सकते हैं। लेकिन CONFESSION अगर वॉलंटरली या डेलिबरेटली बनाया गया है, अगर ये चीज कंफर्म हो जाती है, प्रूफ हो जाती है, तो इसको as a conclusive proof accept किया जा सकता है और उस CONFESSION को एक्यूज्ड पर्सन के अगेंस्ट प्रूफ किया जा सकता है। उसके बाद देखिए है कि ADMISSION जो है वो मेकर के अगेंस्ट तो जाता ही जाता है, जिस पर्सन ने वो स्टेटमेंट दिया है, ADMISSION बनाया है, साथ ही साथ वो उसके बिहाफ पे भी यूज किया जा सकता है। और ये चीज हमने देखा है सेक्शन 21 में जो तीन एक्सेप्शंस दिए गए हैं वहां पे ये भी लिखा गया है कि जिसने उस स्टेटमेंट को, उस ADMISSION को बनाया है उसके बिहाफ पे भी हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन CONFESSION में ऐसा कुछ नहीं होता है। CONFESSION हमेशा और हमेशा जिसने बनाया है उसके अगेंस्ट ही जाएगा, ना कि उसके बिहाफ पे कहीं पे प्रूफ किया जाएगा। अगर हम बात करें कि एक से ज्यादा अगर डिफेंडेंट हैं सूट में और अगर उन्होंने जो है कोई ADMISSION दिया है तो जो अदर को डिफेंडेंट्स हैं उसके अगेंस्ट हम उस ADMISSION को प्रूफ नहीं कर सकते हैं। लेकिन CONFESSION में ऐसा नहीं है। CONFESSION में क्या है कि अगर एक या एक से ज्यादा एक्यूज्ड है और वो अगर ज्वाइंटली ट्राइड हो रहे हैं सेम ऑफेंस के लिए, उन्होंने सेम ऑफेंस किया है और वो ज्वाइंटली ट्राइड हो रहे हैं, तो वो को एक्यूज्ड के अगेंस्ट वो CONFESSION को प्रूफ किया जा सकता है अकॉर्डिंग टू सेक्शन 30। ये सेक्शन 30 में मेंशन किया गया है, लेकिन इसके लिए शर्त है कि वो ज्वाइंटली ट्राइड होने चाहिए और सेम ऑफेंस होना चाहिए। मैं यहाँ पे आपको, आपको कुछ और बात बताना चाहती हूँ। जैसे देखिए कि अगर एक्यूज्ड ने कोई ऐसा स्टेटमेंट दिया है जो CONFESSION तो नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे इन्फरेंसेस सजेस्ट कर रहा है जहां पे ये लग रहा है कि हो सकता है कि इसी पर्सन ने ऑफेंस किया है, इसी पर्सन ने क्राइम कमिट किया है, तो ये वाला जो स्टेटमेंट है ये CONFESSION ना होके ADMISSION हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल देख लीजिए, अगर ए ने, ए के ऊपर चार्ज लगा है कि उसने बी का मर्डर किया है, तो अगर यहाँ पे ए कोई ऐसा स्टेटमेंट दे रहा है कि हाँ मैंने ही बी को मारा है और उसकी बॉडी को डंप कर दिया था, तो ये तो CONFESSION हो गया। लेकिन अगर ए यहाँ पे ये कहता है कि वो उस रास्ते से गुजर रहा था और वहां पे उसने देखा कि बी की बॉडी पड़ी हुई है या मैंने किसी तीसरे पर्सन को बी को मारते हुए देखा, तो ये स्टेटमेंट क्या होगा? ये स्टेटमेंट उसका CONFESSION नहीं है, ये स्टेटमेंट उसका ADMISSION हो जाएगा। उसी तरह से देख लीजिए कि अगर कोई ऐसा स्टेटमेंट दिया गया है आ, लेकिन वो सोल बेसिस ऑफ कन्विक्शन नहीं हो सकता है, क्योंकि वहां पे कुछ और एविडेंसेस की जरूरत है ताकि वो उस कन्विक्शन को ऑथराइज कर सके, क्योंकि वो स्टेटमेंट जो है वो ऐसा लग रहा है कि वॉलंटरली नहीं है या अनट्रू है, सही नहीं है या डिलिबरेटली नहीं बनाया है एक्यूज्ड पर्सन ने, तो हम उसको सोल बेसिस ऑफ कन्विक्शन तो नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिर ये वाला जो स्टेटमेंट होगा वो क्या हो जाएगा, ADMISSION हो जाएगा। तो आप देखिए, आप कह सकते हैं कि जो CONFESSION होता है वो डायरेक्ट एक्नॉलेजमेंट ऑफ गिल्ट होता है, जहां पे आप अपना ऑफेंस डायरेक्टली कबूल कर रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसको ही हम CONFESSION कहेंगे। लेकिन अगर जब भी स्टेटमेंट सिर्फ कुछ ऐसे इन्फरेंसेस सजेस्ट कर रहा है कि हो सकता है कि इसने क्राइम किया होगा, उसको हम CONFESSION नहीं कहेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ ADMISSION कहलाएगा। और ADMISSION इसीलिए जो है डायरेक्ट और इम्प्लाइड दोनों हो सकता है, लेकिन CONFESSION हमेशा डायरेक्ट ही होगा, इम्प्लाइड नहीं होगा, और है तो हम उसको CONFESSION नहीं कहेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.